क्या मई में KEJRIWAL इस देश का इतिहास बदल कर रख देंगे? क्या पहली बार चुनाव आयोग के EVM का चक्रव्यूह टूटने वाला है? तैयार हो जाइए, क्योंकि मई महीने में KEJRIWAL और EVM के बीच मुकाबला होने वाला है। चुनाव आयोग ने इस दंगल का खुला न्योता दिया है। KEJRIWAL ही क्या, कोई भी इस दंगल में उतरकर EVM को टेम्पर करके दिखा सकता है। बार बार के आरोपों से तंग आकर चुनाव आयोग ने अब सबको खुला चैलेंज दिया है कि वो आएं और EVM को खराब करके दिखाएं। EVM के साथ ये दंगल मई के पहले हफ्ते में तय किया गया है। 10 दिनों तक ये मौका सबके पास रहेगा। चुनाव आयोग इस दौरान EVM को खोलकर भी उसे खराब करने की चुनौती दे सकता है। वैसे सवाल 2009 में भी उठे थे और तब चुनाव आयोग ने इसी तरह का चैलेंज रखा था। तब कोई भी EVM को भेद नहीं पाया था, लेकिन 2009 में अरविंद KEJRIWAL नहीं थे। अब खबरों की माने तो चुनाव आयोग पॉलिटिकल पार्टीज के प्रतिनिधियों को बुलाकर इस ओपन चैलेंज में शामिल कर सकता है। इसके अलावा टेक्नोलॉजी के जानकार भी आकर अपना हुनर दिखा सकते हैं। कुछ संगठनों और लोगों ने EVM में छेड़छाड़ की शिकायत की थी, लिहाजा उन्हें भी बुलाने की बात हो रही है। अरविंद KEJRIWAL ने जिस तरह से EVM पर सवाल खड़े किए थे, सबकी नजरें खास तौर पर उन्हीं पर रहने वाली हैं। KEJRIWAL ने अपनी एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में यहां तक कह डाला था कि चुनाव आयोग वो धृतराष्ट्र है जो दुर्योधन यानी बीजेपी को किसी भी कीमत पर सत्ता में लाना चाहता है। KEJRIWAL का आरोप है कि यूपी चुनावों में इस्तेमाल हुए EVM में बड़े पैमाने पर छेड़छाड़ हुई है। अब चुनाव आयोग ने KEJRIWAL के इल्जामों को गंभीरता से लेते हुए चैलेंज दे दिया है कि वो आएं और EVM में गड़बड़ी करके दिखा दें। India News Viral की रिपोर्ट।